हेलो दोस्तों, Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। जैसा आप जानते हैं कि बीते दिनों जो Montreal में होने वाली COP15 की बैठक है वह शुरू हो चुकी है। इस पूरे दौर में बायोडायवर्सिटी को लेकर के बहुत ज़्यादा चर्चाएं की जाएंगी, कई तरह के जो भी फ्रेमवर्क हैं उनको अपनाया जाएगा। खासतौर से पोस्ट 2020 फ्रेमवर्क को अपनाए जाने की बात कही गई थी, जिसके अंतर्गत जैव विविधता के संरक्षण को किस तरीके से बढ़ावा दिया जा सके, कौन-कौन से प्रमुख जीव हैं जिनको हमें संरक्षित करना चाहिए, इस तरह के बहुत सारे मुद्दों पर चर्चाएं शुरू हो गई हैं। अभी एक बात और यहाँ पर निकल करके आई है कि हम अधिकतर बड़े मांसाहारी जीवों के संरक्षण पर जोर देते हैं, जबकि जो छोटे स्तर के मांसाहारी जीव हैं उनको लेकर के संरक्षण के प्रयास इतने तेज नहीं दिखाई देते। आज के इस डिस्कशन में हम इस बिंदु को महत्वपूर्ण रूप से समझेंगे, इस विषय को समझेंगे कि क्यों छोटे जो मांसाहारी जीव हैं उनका संरक्षण किया जाना भी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक, तो जो आज का डिस्कशन का टॉपिक है वह है जैव विविधता के संरक्षण में क्यों जरूरी है छोटे जीवों को बचाना या छोटे मांसाहारी जीवों को बचाना। तो बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि एक नया एंगल हमें समझने को मिलेगा। आमतौर पर हम हमेशा खाद्य श्रृंखला या फिर खाद्य जाल की जब बात करते हैं तो उसमें हम सबसे ऊपर शीर्ष स्तर पर जो भी जीव जंतु मौजूद होते हैं, चाहे वो बाघ हो, शेर हो, चीता हो, तो उनके संरक्षण को सबसे पहले महत्व दिए जाने की बात करते हैं और सुनते भी हैं, नीति निर्माता इस पर बात करते हैं। लेकिन जो छोटे स्तर पे जो मांसाहारी जीव हैं उनकी स्थितियां क्या हैं, उनको संरक्षण की क्या आवश्यकता है, क्या उनकी प्रजाति को विलुप्त होने के कोई खतरे हैं, इन पर एनालिसिस कम ही देखने को मिलता है। तो आज का टॉपिक इसी से जुड़ा है। न्यूज आई है, Weasels not pandas should be the poster animal for biodiversity loss, यानी कि नेवले को पोस्टर में होना चाहिए, ना कि Panda को होना चाहिए, एक तरीके से पोस्टर एनिमल के रूप में, ताकि बायोडायवर्सिटी लॉस को और ज्यादा रोका जा सके। क्यों ऐसा कहा गया है, क्या यह बात है, तो कहां पर Panda को हटाए जाने की बात हो रही है, तो चर्चा क्यों की जा रही है इसको देखेंगे। वर्तमान स्थिति क्या है, खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल क्या है इसको समझेंगे। छोटे मांसाहारी जीवों की स्थितियां क्या हैं, इनकी संख्या में अगर कमी आ रही है, क्या कारण है, क्यों कमी आ रही है, संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, निष्कर्ष समझेंगे और एक प्रश्न जो कि आप मेंस के स्तर पर सॉल्व कर सकते हैं। यह विषय जीएस पेपर थ्री के अंतर्गत जुड़ता है, पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी वाले सेक्शन से और साथ ही जलवायु परिवर्तन से। ठीक है, चलिए तो चर्चा में क्यों है इसकी शुरुआत करें तो आपको पता है कि यूनाइटेड नेशंस biodiversity Conference यानी कि COP15 सात दिसंबर से शुरू हो चुकी है और 19 दिसंबर तक चलेगी। ठीक है, इसको 19 कर लीजिए।
19 दिसंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। कहाँ? कनाडा के Montreal शहर में। आप सभी को पता है कि इसकी अध्यक्षता चीन कर रहा है। इसका आयोजन चीन में होने वाला था, लेकिन पिछले दो साल से कोविड 19 की परिस्थितियों के चलते इस आयोजन को टाला जाता रहा और अब भी जाकर के चीन में आयोजन नहीं हो पा रहा है, तो इसको Montreal में आयोजित कराया जा रहा है। तो प्रकृति के साथ मानवता के संबंधों को बेहतर करना और साथ ही एक नया वैश्विक ढांचा यानी फ्रेमवर्क तैयार करना कि हम कैसे जैव विविधता को संरक्षित कर सकें, इस बैठक का उद्देश्य होने वाला है। ठीक, तो इस बैठक में आपको इसका जो लोगो है यहां पर दिखेगा, ये इस लोगो को थोड़ा सा बड़ा करके हम देखें, यहां दिख जाएगा। तो इसमें आपको कुछ चीजें दिखाई देंगी, जैसे कि यहां पर आपको दिखेगा कि एक Panda बैठा हुआ है, ठीक, और Panda कुछ गिरती हुई सी स्थिति में है जिसको एक इंसान जैसा एक स्वरूप आकर के बचाने के लिए प्रयास कर रहा है। इसी बात को लेकर के कहा गया है कि यहाँ पर Panda की बजाय एक नेवला होना चाहिए जिसको बचाए जाने की आवश्यकता है, क्योंकि हम अक्सर ऐसे पोस्टरों में, ऐसी तस्वीरों में देखते आए हैं, चाहे वो बाघ का संरक्षण रहा हो, चाहे चीते का संरक्षण हो, शेर का संरक्षण हो, हाथी का संरक्षण हो, उसको किए जाने की बात की जाती है, यानी शीर्ष स्तर पर जो जीव मौजूद है। हालांकि हाथी शीर्ष स्तर पर नहीं है, लेकिन हाथी को एक तरीके से बड़े बड़े जानवर के रूप में संरक्षित किया जाता है। लेकिन हम शीर्ष शिकारी की बात कर रहे हैं, ठीक, वहां पर संरक्षण के प्रयास हमें दिखाई देते हैं, लेकिन छोटे स्तर पर जो जीव आते हैं उनको संरक्षण नहीं मिलता। इस बात को विशेषज्ञ स्पष्ट रूप से उठाना चाहते हैं और इस ओर ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। वर्तमान स्थिति क्या है अभी के लिए? जो बड़े स्तनधारी हैं, ठीक, जिनका हमने नाम लिया, चाहे वो polar bear हो, ठीक है, बाघ, चीता, शेर, कोई भी, तो इनको मेगा फौना कहा जाता है, ठीक, यानी एक तरीके के बड़े जीव जो कि खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर मौजूद हैं। जैव विविधता के संरक्षण में इनको बचाया जाना सर्वोच्च उपलब्धि के रूप में देखते हैं, ठीक। तो भेड़िया बचा लें, शेर बचा लें, इसका मतलब ये माना जाता है कि हम पूरे पारिस्थितिकी तंत्र को सुरक्षित करके चल रहे हैं, क्योंकि हम शीर्ष जीव को अगर नहीं बचा पाएंगे तो छोटे स्तर पर जो शाकाहारी या फिर अन्य जीव मौजूद है उनकी संख्या बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, इसलिए इनका संरक्षण जरूरी है। अभी इसको थोड़ा सा और समझेंगे विस्तार से, ठीक। तो खाद्य श्रृंखला के शीर्ष पर है। अब खाद्य श्रृंखला को थोड़ा सा देख लें क्या है यहां पर। तो खाद्य श्रृंखला यानी फूड चेन बोलते हैं, ठीक है। खाद्य श्रृंखला में जो प्राथमिक उत्पादक है वो कौन है? हरे पादप, कुछ मात्रा में शैवाल। तो जल का और सूर्य की प्रकाश का इस्तेमाल करके, प्रकाश संश्लेषण करके अपना भोजन बनाते हैं। भोजन बनाने के बाद जो प्राथमिक उपभोक्ता हैं शाकाहारी जीव, वो इनसे अपना भोजन प्राप्त करते हैं। उसके बाद द्वितीयक उपभोक्ता एक तरीके से मांसाहारी या कुछ मात्रा में सर्वाहारी, अगर हम चूहे को रख लें, ठीक, तो ये इनको खाते हैं। उसके ऊपर जो शीर्ष पर है मांसाहारी, जैसे कि शेर, जैसे कि चील, वो इन्हें खाता है। और उसके बाद डिकम्पोजर्स भी आते हैं इसी श्रेणी में, यानी कि अपघटक।
जो इनको अब घटित कर देते हैं, इनके लिए भोजन बनाते हैं और इनको भोजन के रूप में इस्तेमाल कर लेते हैं। ये हुई फूड चेन। ये एक सीधी सी रैखिक रूप में आपको दिखाई देती है, जहां ऊर्जा का स्थानांतरण होते हुए आपको दिख रहा है एक सीधी चेन में। लेकिन जब आप एक बड़े एनवायरनमेंट में, एक बड़े माहौल में देखेंगे तो ये इतना सीधा नहीं होता कि एक जीव को दूसरा जीव ही केवल खा रहा है, क्योंकि जीवों की संख्या लिमिटेड नहीं है। केवल मेढक ही यहाँ पर नहीं है जो इस टिड्डे को खाएगा, या फिर ये केवल टिड्डा ही नहीं है जो इस घास को खाएगा। बीच में बहुत सारे इस तरह के अलग अलग जीव आ जाएंगे। जब आप इन सभी को जोड़ देंगे तो क्या बनेगा? फूड वेब, यानी कि खाद्य जाल। तो खाद्य जाल में आप देखेंगे कि वहां पर खरगोश भी मौजूद है, ठीक, वहां पर ग्रास होपर भी मौजूद है, ठीक, उसके बाद उनके ऊपर चूहा भी है, चूहे के अलावा वहां सांप भी है चूहे को खाने के लिए, वहां पर लोमड़ी भी है इसको खाने के लिए। तो कई सारे बड़े स्तर पर अलग अलग जीव मिलकर के एक पूरा जाल का निर्माण करेंगे, ठीक। यहां पर ही ये बात आएगी कि जो मांसाहारी जीवों को बचाए जाने की बात हो रही है, जो कि शीर्ष पर है, उनके अलावा भी जो छोटे मांसाहारी जीव है उनका भी यहाँ पर महत्वपूर्ण योगदान है। केवल बड़े जीव ही नहीं है जो छोटे जीवों को खाते हैं, ठीक, यहाँ पर छोटे मांसाहारी जीव भी मौजूद हैं। तो वर्तमान स्थिति के मुताबिक जो शोध है वो बताती है कि कई जो बड़ी प्रजातियां हैं उनकी स्थितियों में सुधार हो रहा है। जैसे कि अगर उत्तरी अमेरिका में भेड़ियों की संख्या को देखें तो भेड़ियों की संख्या जो एक समय शिकार की वजह से काफी ज्यादा कम हो गई थी, संरक्षण के चलते काफी ठीक हुई है। वहीं पूर्वी यूएसए में जो काले भालू हैं उनकी संख्या में ठीक ठाक सुधार हुआ है। यूरोप में अगर आप देखें तो लिनेक्स और wolverine जैसे जो बड़े मांसाहारी जीव हैं उनकी भी संख्या ठीक होती जा रही है, सुधार होता जा रहा है, ठीक। लेकिन समस्या कहाँ है? समस्या अभी के लिए जो शोधकर्ताओं ने सामने रखी है वो है छोटे मांसाहारी जीवों को लेकर के। तो छोटे मांसाहारी जीवों की जो आबादी है उसमें तेजी से डिक्लाइन हो रहा है और गिरावट आ रही है, जैसे कि नेवला, स्कंक या फिर लोमड़ी। तो पारिस्थितिकी तंत्र पर समान या अधिक प्रभाव पड़ेगा अगर ये भी विलुप्त हो जाएंगे। समान प्रभाव मतलब अगर बड़े जीव विलुप्त होते हैं जितना प्रभाव उनका होगा उतना ही प्रभाव या उससे ज्यादा प्रभाव इनका होगा। क्यों? एक छोटा सा उदाहरण लेके समझें कि फसलों को जो खाने वाले चूहे जैसे या फिर कृंतक जीव होते हैं वो फसल को खा लेते हैं, या फिर छोटे जीव जाकर के कई तरह के नुकसान भी फैला सकते हैं, यानी कि वो किसी तरह के वाहक हो सकते हैं, कई सारे रोग फैला सकते हैं। तो ये जाकर के उनका शिकार कर लेंगे, ठीक, तो इससे मनुष्यों को लाभ होगा। एक लाभ ये है, अभी आगे और लाभ देखेंगे। इसके अलावा एक और उदाहरण देखें black-footed ferret का, जो कि नेवले और मिंक के परिवार का सदस्य है। ये इस तरह का दिखता है। तो अमेरिकी लुप्तप्राय प्रजातियों की सूची में इसको शामिल कर दिया गया है। एक समय था जब इसकी बहुत बड़ी संख्या मौजूद थी। 1900 के दशक की शुरुआत में हजारों black-footed ferrets घूमते थे। अभी के लिए अनुमान ये लगाया गया है कि जंगलों में अपने स्थानों में ये 400 से भी कम रह गए हैं। ठीक, 2005 का एक अध्ययन बताता है कि पूर्वी धब्बेदार स्कंक कुछ इस तरह से, ठीक, ये ऐतिहासिक रूप से अमेरिका के अधिकांश हिस्सों में पाए जाते थे, लंबे समय तक पाए जाते रहे, लेकिन पिछले 50 वर्षों में इनकी जो संख्या है उसमें 90 फीसद तक गिरावट आ चुकी है, यानी बहुत कम संख्या इनकी बाकी है। गिरावट के क्या कारण हो सकते हैं? हालांकि बहुत स्पष्ट रूप से अभी वैज्ञानिकों को मालूम नहीं है कि नेवले जैसे जीव की संख्या में गिरावट के क्या कारण हो सकते हैं, ठीक, लेकिन फिर भी कुछ कारण हम यहाँ पर अनुमान लगाए गए हैं कि क्यों इतनी तेजी से मांसाहारी जीवों की संख्या में गिरावट आ रही, खासतौर से छोटे वाले। तो पहला तो ये देखा गया है कि खेती के जो तरीके हैं वो बदल रहे हैं, दूसरा बीमारियां, तीसरा जो दूसरे तरह के मांसाहारी जीव है वो उनकी जगहों पर आ जाते हैं, उनके शिकार पर भी एक तरीके से हमला करते हैं, उनके शिकार की स्थितियों को गिराते हैं, क्योंकि अगर यही शिकार कर लेंगे तो उनके लिए कौन-कौन से जीव बचेंगे। ठीक, घर की बिल्लियां हो सकती हैं, घरेलू कुत्ते, raccoons, धारीदार स्किंक। ठीक, 2021 की समीक्षा को देखें तो पिछले कुछ दशकों में सभी छोटे मांसाहारी जीवों में से जो आधे से अधिक है उनकी संख्या में गिरावट आ चुकी है। ठीक, एक चौथाई के लगभग विलुप्त होने का खतरा है एक चौथाई पर, और बड़े मांसाहारियों के समान स्तर पर इनको खतरा की संभावना देखी जा रही है। तो अगर इस बात को समझें कि बड़े जीवों को ही संरक्षण किया जाना है, वहां पर इनका संरक्षण भी बहुत महत्वपूर्ण रूप से दिखाई देता है। तो संरक्षण की आवश्यकता क्यों है, पहले समझें कि बड़े प्रजातियों की तुलना में जो छोटे स्तर पर मांसाहारी जीव हैं इनका जीवन काल कम होता है उनकी तुलना में। ठीक, दूसरा, ये छोटे-छोटे क्षेत्रों का उपयोग करते हैं, जहां एक शेर एक बड़े एरिया के अंतर्गत शिकार करेगा, वहीं ये जीव छोटी संख्या में या फिर छोटे इलाके को अपना एक क्षेत्र मान करके चलेंगे और वहीं तक जाएंगे और शिकार करेंगे। हम कहें कि खाद्य जाल के केंद्र में ये मौजूद हैं। ठीक, तो अगर तापमान या आवास का परिवर्तन होता है, भोजन की उपलब्धता में किसी भी तरह का उतार चढ़ाव आता है, तो इनकी जो प्रतिक्रिया होती है वो त्वरित होती है, यानी कि इंस्टेंट रिस्पॉन्स इनके अंतर्गत देखने को मिलता है। ऐसे में जो शोधकर्ता है उनका मानना है कि ये संकेतक के रूप में कार्य करते हैं। हमें संकेत मिल जाता है कि उस ecosystem में किसी तरह का बदलाव हो रहा है, उस खाद्य जाल में किसी तरह का बदलाव हो रहा है। तो पारिस्थितिकी तंत्र में मामूली बदलाव के संवेदनशील संकेतक के रूप में इनको देखा जाता है। इसके अलावा छोटे मांसाहारियों के खत्म होने से पारिस्थितिकी तंत्र में बदलाव आ जाएगा, क्योंकि कई सारे छोटे जीव ऐसे हैं जिनको, जिनकी संख्या को ये नियंत्रित करते हैं। ठीक, तो कई मा-, छोटे मांसाहारी जो कृंतक हैं उनका शिकार करते हैं, पौधों की फसलों की सुरक्षा इससे हो पाती है। ठीक।
टिक जनित रोगों के प्रसार में कमी आती है, क्योंकि जो छोटे छोटे जीव हैं जैसे चूहे जैसे, वो संक्रमित टिक्स जैसे जो भी छोटे और छोटे जीव हैं उनके लिए मेजबान के रूप में कार्य करते हैं, उनके वाहक के रूप में कार्य करते हैं। तो इनको खा लेना या फिर इनका शिकार कर लेना कहीं ना कहीं उन बीमारियों को भी बहुत ज़्यादा रोकता है। एक लंबी खाद्य श्रृंखला मौजूद है जहां पर कई सारे जीव आते हैं। तो निष्कर्ष के तौर पर इसीलिए शुरुआत में उस बात को कहा गया था कि ग्लोबल वार्मिंग के अंतर्गत जिन पोस्टर के रूप में जानवरों का इस्तेमाल किया जा रहा है उनको हमें बदलना चाहिए, ताकि एक संकेत जनता तक या फिर उनको देखने वालों तक ये भी पहुंचे कि अब समय आ गया है कि बड़े जीवों के संरक्षण के साथ साथ हमें छोटे जीवों का भी संरक्षण करना होगा। जैसे polar bear की जगह नेवला लगा दें, जैगुआर की जगह ऑसेलॉट्स को लगा दें, तो ऑसेलॉट्स जो कि कुछ बिल्ली जैसा, बड़ी बिल्ली जैसा जीव है, तो जैगुआर की तो बात हो जाती है, लेकिन इस तरह की जीवों का नाम सामने नहीं आ पाता जिनको संरक्षण की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। इसलिए ये पूरी बात को सामने रखा गया है। इसलिए इस बात को समझना भी जरूरी है कि बड़े जीवों के लिए अगर हम प्रोजेक्ट tiger या फिर प्रोजेक्ट चीता चला रहे हैं तो छोटे जीवों के लिए भी कुछ इस तरह के संरक्षण के प्रयास हमें करने होंगे और भारत के लिए भी इस तरह का एक एनालिसिस लाना होगा कि कौन-कौन से छोटे जीवों की संख्या में गिरावट आ रही है। ठीक है, चलिए देखें आज का प्रश्न। खाद्य श्रृंखला में बड़े मांसाहारी जीव महत्वपूर्ण है, लेकिन जैव विविधता के संरक्षण में छोटे मांसाहारी जीवों के महत्व को भी नकारा नहीं जा सकता, टिप्पणी कीजिए। तो आज के इस डिस्कशन में हमने लगभग यही टिप्पणी की है। तो 250 शब्दों में आप इस उत्तर को लिखने का अभ्यास जरूर कीजिए। ठीक है, तो उम्मीद है आज के सेशन में आपने कुछ सीखा होगा। आपसे मिलेंगे अगले सेशन में किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, अपना खूब सारा ख्याल रखिए। शुक्रिया।